जय श्री कृष्णा। कच्ची हल्दी कच्ची हल्दी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। यह एंटीबायोटिक का काम करती है। हर किसी को किसी न किसी प्रकार का दर्द रहता है, जैसे घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, या फिर अगर कोई चोट लग जाती है तो वह भी दर्द जाने का नाम नहीं लेता है। तो सर्दियों में यह कच्ची हल्दी बहुत ही पाई जाती है, तो हर किसी को सर्दियों में कच्ची हल्दी का उपयोग ज़रूर करना चाहिए, इसकी सब्ज़ी बनाकर या इसके लड्डू बनाकर या हलवा बनाकर। तो आज हमने ये सब्ज़ी बनाई है। इस सब्ज़ी को बनाकर आप कई महीनों तक भी खा सकते हैं, एक दिन के लिए भी तैयार करके खा सकते हैं या फिर हफ्तों तक भी खा सकते हैं। हमने जो ये सब्ज़ी बनाई है ये हफ्तों तक खा सकते हैं। ये मैंने 250 ग्राम ये हल्दी ली है, इनको अच्छे से धो लिया। धोने के बाद में मैंने इसको इस तरह से छील कर कद्दूकस कर लिया है। ध्यान रखिए कि जब भी आप हल्दी को छीले या फिर कद्दूकस करें तो हाथ में ग्लोव्स वगैरह पहन ले, क्योंकि हल्दी का कलर बहुत ही ज़्यादा निकलता है और हाथ हमारे एकदम ये येलो हो जाते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि हल्दी को छीलने और कद्दूकस करने टाइम आप इसे ग्लोव्स पहन के ही करें। इस तरह से मैंने लच्छों में ये हल्दी को कद्दूकस कर लिया है। अब हम फटाफट इसकी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम घी लेंगे। यह सब्ज़ी हम घी में ही बनाएंगे। मैंने लगभग जो सब्ज़ी बनाने वाला चम्मच होता है ना, बड़ा वाला, वो एक चम्मच घी लिया। आप इससे ज़्यादा भी ले सकते हैं या फिर आप सरसों के तेल में या रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन घी में यह सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। और जब हमारा घी गर्म हो जाए तो इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। ध्यान रखें कि इस टाइम हम आंच को धीमा ही रखेंगे। और इसी के साथ में जो हमने ये हल्दी को कद्दूकस करके रखा है ना, वो हल्दी भी इसमें डाल देंगे और धीमे आंच पर हमें हल्दी को पकाना है। अगर हम हल्दी को पकाने के टाइम में आंच को तेज़ कर देते हैं तो हल्दी में कड़वापन रह जाता है, और अगर हम धीमे आंच पे हल्दी को पकाते हैं ना, तो जो हल्दी का जो स्मेल आती है, ये वो कड़वापन होता है तो वो निकल जाता है। हमें पता भी नहीं चलता कि ये हमारी haldi ki sabji बनी है और ये बहुत ही गुणकारी सब्जी बनके तैयार हो जाती है। तो इसी तरह से हम धीमी आंच पर इसे पाँच से छः मिनट तक हम इसे घी में भून लेंगे। इसी तरह से बराबर चलाते हुए हमें हल्दी का कच्चापन निकलने यानी हल्दी का सॉफ्ट होने तक हमें इसे पका लेना है। आप देख सकते हैं ये हल्दी पहले से सॉफ्ट हो चुकी है और इसमें ये जो हल्दी की स्मेल आती है ना, वो भी इसकी लगभग कम हो चुकी है। तो इसी तरह से मैंने ये घी में ये इसको भून लिया है। जब ये इस तरह से एक जगह इकट्ठी हो जाए और जो हमने घी डाला है ना, वो घी रिलीज हो जाए, तो इसका मतलब है कि ये हल्दी हमारी पक चुकी है। अभी इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। अगर आप प्याज नहीं डालना चाहते तो आप प्याज स्किप भी कर सकते हैं और अगर आप प्याज डालकर बनाना चाहते हैं तो अभी इसमें प्याज भी डाल सकते हैं। जब हम प्याज, मटर वगैरह जो डालकर सब्जी बनाते हैं, यानी जो वेजिटेबल डालकर जो haldi ki sabji बनाते हैं ना, तो वह एक हफ्ते तक खा सकते हैं। लेकिन अगर हम इसके बिना ही, यानी इसमें कोई भी सब्जियां वगैरह नहीं डालेंगे ना,
तो इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है और आप इसे कई महीनों तक भी खा सकते हैं। अभी इसी के साथ में मैंने टमाटर भी डाल दिया है और टमाटर को भी हम नरम होने तक पका
टमाटर को आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। इसी के साथ में मैंने ये एक कटोरी हरी मटर ली है। इसके साथ में ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में ये हरी ताज़ा मटर भी आती है और कच्ची हल्दी भी आती है। तो इस तरह से जब हमें एक दो दिन के लिए या हफ्ते भर के लिए सब्ज़ी बनानी होती है ना, तो जो मौसम में सब्ज़ी आती है वो सब्ज़ी हम डाल सकते हैं। आपको अगर पसंद हो तो आप इसमें कद्दूकस करके गाजर भी डाल सकते हैं, या अभी जो फूल गोभी आ रही है ना, वो फूल गोभी के छोटे छोटे पीसेस करके भी आप डाल सकते हैं। आपको जो सब्ज़ी पसंद हो वो सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने फ़िलहाल इसमें मटर और टमाटर और प्याज तीन ही डाला है। और इस सब्ज़ी में थोड़ा सा तीखापन आए, इसके लिए मैंने दो से तीन हरी मिर्च भी काट दी है। अगर आप हरी मिर्च नहीं डालना चाहते तो स्किप भी कर सकते हैं। और ढेर सारा अध कुटा हुआ ही इसमें लहसुन भी डाल दिया। ध्यान रखिए, लहसुन को एकदम पेस्ट नहीं बनाना है, इसको थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। अभी मीडियम टू आंच पर इस तरह से इस बराबर चलाते रहेंगे ताकि लहसुन और जो मटर वगैरह टमाटर डाले हैं जो वो हल्के से इसमें भुन जाए। और इसी के साथ में हम इसमें मसाला डालेंगे। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है। अभी मसालों को भी इसके साथ में अच्छे से भून लेंगे। हमें इसमें ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इस हल्दी की सब्ज़ी को दवा के तौर पे बनाते हैं। इसके लिए हम बेसिक से जो घर में मौजूद है वही सब मसाले बनाएँगे, ज़्यादा तीखा वगैरह नहीं करेंगे। अगर आपको स्वाद के लिए चाहिए तो आप इसमें काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और मसालों को भून जाने के बाद में हम इसमें दही डालेंगे। तो ध्यान रखें कि दही आप ताज़ा ही लें। मैंने एक कटोरी दही डाला है। इस टाइम मैंने आंच को धीमा ही कर दिया। आप दही की बजाय ताज़ा मलाई भी डाल सकते हैं। और आपने देखा होगा कि मैंने अभी नमक नहीं डाला है। तो ध्यान रखिए कि जब आप दही डाल रही हैं तो नमक पहले नहीं डालें। दही डालने के टाइम में अगर हम नमक पहले डाल देते हैं ना तो दही फटने का चांस रहता है। तो दही डालते वक्त नमक हम बाद में ही डालेंगे। दही को भी हम अच्छे से इस तरह से बराबर चलाते रहेंगे ताकि दही हमारा फटे नहीं। और दही को भी हम बराबर मीडियम टू लो आंच पर चलाते रहेंगे जब तक कि ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाए। और इसी के साथ में हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। इसके लिए मैंने थोड़े से काजू लिए हैं और थोड़ी सी किशमिश ली है। आप अपने पसंद के अनुसार ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं और इसकी मात्रा भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ड्राई फ्रूट्स को भी मिक्स कर देंगे। इसी तरह से मैंने कच्ची Haldi ke laddu भी बनाए हैं। अगर आपको लड्डू की रेसिपी पसंद है या फिर आप देखना चाहते हैं तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां जाकर देख सकते हैं। अभी हमने इसमें नमक भी डाल दिया है, स्वाद अनुसार हम नमक डाल देंगे और नमक को भी मिक्स कर लेंगे। आपने देखा होगा ना कि इस सब्जी में हमने पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, तो ध्यान रखिए कि हमें इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है, बिना पानी के ये सब्जी बनानी है। इसी तरह से चलाते हुए हम इसे ये मटर वगैरह जो डाला है ना वो नरम होने तक पका लेंगे, या फिर आप इसे ढककर बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहे पका सकते हैं। इसे दो से तीन मिनट तक हमें और पका लेना है। इस सब्जी को बनाने के लिए हमें लगभग दस से पंद्रह मिनट लग जाता है, क्योंकि हम इसे धीमे आंच पे बना रहे हैं ना। अगर हम आंच को तेज़ करके बनाएंगे तो ये चार से पाँच मिनट में बन जाएगी, लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा। तो ध्यान रखिए जब भी आप सब्जी बनाएं धीमे आंच पे ही बनाएं। आप देख सकते हैं ये सब्जी हमारे पक के तैयार हो गई है और ये साइड में किनारों पे इसमें घी भी ये दिख रहा है। तो ये सब्ज़ी हमारे खाने के लिए तैयार हो गई है। फटाफट हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं। अगर आपको ये सब्ज़ी दवा के रूप में यानी कई दिनों तक खानी है तो आप इसमें जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह है उसकी मात्रा बढ़ा सकते हैं और घी की मात्रा बढ़ा सकते हैं, लेकिन इसमें आप वेजिटेबल बिल्कुल भी नहीं डालें। बाकी प्रोसेस आप धीमे आंच पर इसी तरह से पकाएं। और आपको अगर तुरंत खानी है यानी एक ही दिन में इसे ख़त्म करना है तो आप अपने पसंद के अनुसार इसमें सब्जियां ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए ये हमारी मज़ेदार सी सब्जी बनके तैयार हो गई है। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं और हाँ, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक राधे राधे।